नमस्कार स्वागत अब सभी का हमारा राजस्थान में और मैं हूँ आपके साथ शिवांगी पारिक तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं हेडलाइन्स पर गुर्जर नेता ने मंत्री मंडलिये उप समीती से वारता से क्या इंकार सक्री हुए सर्कार तक बंगो में भैसे पेड़ित परिवार ने छोड़ा गाउं खरेलू सामान वेप मवेश्यों सहित कलेक्टरेट पर डाला डेरा ऐसा माजेक तत्वोदारा भी आडम पेड़कर की प्रतिमा को चलाने का किया किया प्रयास और अब खबरे विस्तार से पांच फीजदी MBC आरक्षन सहित अन्य मांगो को लेकर गुजर नेता एक नवंबर को आंदोलन पर रड़ गए हैं गुजर आरक्षन संगर समीती के गुजरोर के आरक्षन और उनकी मांगो के समादान के लिए गठित मंत्री मंडलिये उप समीती से वारता से भी इंकार कर दिया है गुजर नेताओं ने किसी तरीके से वारता के बुलावे तक से इंकार कर दिया गुजर नेता विजए सिंग बैसला ने कहा कि उन्हें वारता का कोई न्योता नहीं मिला है अगर मिला भी होता तो वैं किसी तरीके की मंत्री मंडलिये उप समीती के बैठक में नहीं जाएंगे बकॉल विजय बैसला हम किस बात से वारता करें? समाज की जो भी मांग है उन्हें सरकार पूरा कर दे अब और वारता के लिए क्या रहे गया है? इतने दिन से वारता ही हो रही थी, हम किसी बैठक में नहीं जा रहे हैं सरकार हमारी मांगे पूरी कर दे, नहीं तो हम एक नमंबर से आंदोलन कर रहे हैं, ये हमारा साफ रुख है और अब खबरपाली के देसूरी से जहां उपकंड शेत्र की सादड़ी नगरपाली का शेत्र में वीर तेजाजी छात्रवास में राश्ट्रे लोगतांत्रिक पार्टी की स्थापना दिवस्पना आये गया साथ ही आगा में पंचायत राच चुनाओं में जिला परिशद वे नगरपाली का चुनाओं को लेकर पार्टी विस्तार पर विचार विमर्श किया गया इस मौके पर राश्ट्रे लोगतांत्रिक पार्टी के सेखडों कार्यकरता उपस्तित रहे साथ ही आमजन नागरिक भी उपस्तित रहे वहीं पाली के देशूरी के निकटवर्टी ग्राम पंचायत गुड़ा जाटान के राजस्वे गाउं सुथारों का गुड़ा में सरकारी गौजर भूमी अतिक्रमन द्वारा अतिक्रमन करने के मामले में अतिक्रमी को बार बार ग्राम पंचायत द्वारा अतिक्रमन हटाने का नोटिस भी दिया गया लेकिन अतिक्रमी द्वारा ग्राम पंचायत के नोटिस को दरकिनार करते वे आक्रमन जारी रखा इसको लेकर गुरुवार सुबह ग्रामिनों वे ग्राम पंचायत के संयोग से सरपंच घीसुलाल मेगवाल वेवाडपंच की मौझूदगी में जेसीवी मशीन लगवा कर अतिक्रमन हटवाया गया अतिक्रमी द्वारा चारों तरफ धोरा दे रखा था उसको भी जेसीवी मशीन द्वारा साथ में गौचर भूमी को अतिक्रमन से मुक्त करवाया गया इस अफसर पर पूर्व सरपंच विक्रम सिंग इंदा वे सैकडों की संख्या में ग्रामिन मौझूद रहे तो वहीं पाली की तैसील बाली में पंचाय समीती के निकाय चुनाओं में वार्ड संख्या छे कोठार दूदनी से कान सिंग वेलार ने भी अपनी दावेदारी जता दी है आगामी निकाय चुनाओं में कठोर दूधनी ने जनरल सीट से कान सिंग वेलार की दावेदारी प्रबल मानी जा रही है गौर तलब है कि अभी तक किसी पार्टी और निर्दलिय चुनाओं लड़ेंगे ये अभी तक पैन नहीं है परंतु कठोर दूधनी की ये जनरल सीट पर दोनों भाजपा कॉंग्रिस के प्रत्याशियों के नाम नहीं आये है इस समण में समासेवी कांस सिंग वेलार से हुई वार्टपाल में उन्होंने बताया कि कठोर वेलार और दूधनी लालपुरा रगुनादपुरा से आम लोगों का अशिरवाद होगा तो अवश्य चुनाओं मैदान में उतरूंगा इस शेत्र के लोगों ने यह विशेख में मांग की है कि जब से पंचैस समीती के चुनाओं की घोशना हुई है तब से कई लोगों के फोन आने लगे हैं उनकी भावना और उनके इसने के समान के लिए मैदान में उतरना पड़ेगा आम लोगों की उमीदों पर खड़ा उतरना ही मेरा परम लक्षर जारी है और आगे भी जारी रखूंगा वहीं ग्रामिन गोविंद रावन ने बताया कि कान सिंग वेलार हमारे शेत्र के सच्चे जन सेवक के तौर पर इनकी भूमी का सदेव रही है हमें खुशी होगी अगर चुनाव मैदान में उतरेंगे तो कठोर दूदनी लालपुरा वेलार के लोग इन्हें मत देकर आशिरवात देंगे और अब खबर करोली जिले से जहां पे तुलसीपुरा में एक परिवार ने दबंगों के भैसे गाउं छोड़ कर गुरुवार को घरेलू सामान वे ममेशो सहीत कलेक्टर पर डेरा डाला तुलसीपुरा गाउं निवासी रामवी ने दबंगों द्वारा नीजी भूमी पर कबजा करने पर मालपीट करने का आरोप लगाया है जिनकी अने को शिकायतों के बाद भी कोई करवाई नहीं होने पर गुरुवार को वे पीडित परिवार के साथ कलेक्टर परीसर में बैट गए वहीं अपनी मवेशों को भी कलेक्टर पे भांद दिया इस दोरान ने ADM सुदर्शन सिंग तोमर, SDM देविंदर सिंग परमार वे तैसलदार ने पीडित परिवार से समझायश की उन्होंने बताया कि पीडित परिवार का मामला कोट में लंबित चल रहा है पीडित परिवार दोरा नाय नहीं मिलने तक कलेक्टरेट से नहीं हटने की जित के बाद में DSP, मनराज, कोतवाली थाना अधिकारी, दिनेश मीना, वे सदर पुलिस कलेक्टरेट पहुची जहां से पीडित परिवार को समझायश के लिए कोतवाली थाने में लाया गया वे मवेशियों को कलेक्टरेट से गोशाला भीजा गया और अब खबर जालोड जिले के मोदरान से जहां रेलवे स्टेशन बाजार में गुरुवार को शुद्ध के लिए युद्य अभ्यान के तहत जसनपुरा, उपकन अधिकारी, शैलेंडर कुमार, नायाप तैसलदार, महरा राम, आर आई, लीला राम, पटवारी, केलवा राम, रोशन लाल, चिकित साले से, मेल, नर्स, चंपा लाल, सौलंकी, नरेश वेब, पुलिस कॉंस्टेबल, रमेश कुमार के साथ में, मिलाव पार, कोल रिंग, मिनरल वाटर, धनिया मसाला वे आटे को जब्त कर ततकाल नश्ट करवाया गया, वहीं उन्होंने बताया कि ऐसे अवदी पर खादे पदार्तों के सेवन से व्यक्ती बिमार हो जाते हैं, ऐसे मिलावट खोरों के खिलाफ सकत कारवाई की जाएगी, इसी बार रिलिक्षन के समय इस तरीके की लापावाई सामने आने पर लाइसेंस रद करने की चेतावनी दी, रिलिक्षन के दौरान किराना दुकांदारों में हड़कम मच गया, इसको लेकर कई दुकाने बंद प्रशाशन वैजनता के आँखों में धूल जोग कर भाग न और अब खबर श्री गंगानगर के सुद्गर से जहां थर्मर के निकटवर्ती ग्राम पंचायत राया वली के राजीव गांदी सेवा केंदर पर राजिस्तान पुलिस प्रशाशन द्वारा जारी महिला अत्याचार वैल लैगिंग शोशन के खिलाफ आवास कारेकरम का आय कारेकरम के दौरान उपसर सभी महिलाओं को राजिस्त सर्थाना सायक उपनिरिक्षक सजन सिंग ने महिलाओं के प्रती बढ़ रहे अत्याचारों वैं महिला अधिकारी के प्रती जागरुक किया गया कारेकरम योजन से पहले कोरोनावाइरस संक्रमन के बजावेतू निश और अब खबर चुरू के तारानगर से जहां हर्याना हॉस्पिटल वैं मेडिकल की तरफ से रहगिरों को मास्क वित्रट के गए जिनोंने मास्क लगा रखे थे उन्हें गुलाब का फूल दिया गया जिनोंने मास्क नहीं लगा रखे थे उन्हें मास्क लगाने के लिए प परिवार का भी ध्यान रखे यदि आप स्वस्त रहेंगे तो समाज भी स्वस्त रहेगा जिन जिन लोगों ने मास्क डाल लगा था उनको तो फूल वित्रन किये और जिन जिन लोगों ने मास्क डाल लगा था उनको मास्क वित्रन किये और कुरोना जैसे मावमारी के बारे में बताया कि ये कितनी बड़ी मावमारी है इससे बचाव करें और सब्सक्राइब अब खबर बीकानेर के कोलायत से जहां आज आमजन को शर्मसार करने वाली खटना सामने आई है देर रात असामाजिक तत्वोदारा डॉक्टर बी आर्ड अमबेडगर की प्रतिमा को जलाने का प्रयास किया गया सूचना पर अल सुबै पुलिस वे प्रशाशन के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे वहीं दलित समाज वे ग्रामिन इस घटना के विरोध में अमबेडगर सर्किल पर धना लगा कर बैट गए एडिशनल स्पी सुनील कुमार, SDM प्रदीप चाहर ग्रामिन धन्ना इस्तनल पर पहुँचकर आकरोशित ग्रामिनोर से वारता की वारताम के दौरान आरोपियों की जल्द ग्रफतारी वे कस्वे में सिस्टीवी कैमरे दुरुस्त करने की मांग पर सहमती बनी पुलिस ने अग्यातों के खिलाफ मामर दर्चकर जाँच शुरू कर दी है पुलिस दौरा आसपास के सिस्टीवी फुटेज भी खंगालने का प्रयास किया जा रहा है पुलिस ना मिली थी कि पुछ समाद कंट को ने बाबा साब भी मुझे बजार में लगी वी उसके नुक्सान पहुंचाने को सिस्टीए तो उसके बाद एसेटो साब शीयो साब वर्त करद संपून जाबता यहां इस समन में पहुंचा और मुझे का मुएना किया तो पाया कि किसी अग्याद समाज में का चुरूस्टीयों ने मूर्ती के पास में कोई कपड़ा जला कि लगे और जर्लन सी इर्पदार से उसको का इसके बाद मौके की नजाकत को देखते हुए साब सफ़ाई सब्सक्राइब करवाई गी अभी इस उनकी लोगों की मांग थी कि मुगदमे की जो आरोपी है जल्दी से जल्दी गिरफ तार किया जाए तो इस सबन में एक टीम विसेस टीम गटित की गई है और सीगरी मामले जो लोग दरने पर बेठे थे उससे सुम्जाइज की गी और आप खबर बारा के कवाई से जहां कस्वे के अटुरू रोड इससे तराज के उचिमादमिक विध्याले में गुरुवार को विध्याले के समस्ट स्टाफ ने विध्याले में फैली गंदगी व्याज को काट कर आपके हवाले किया गुरुवार को विध्याले के समस्ट स्टाफ ने एकमत होकर श्रमदान करने का लक्षे बनाकर विध्याले परिसर में हो रही घास को काट कर आपके हवाले किया वहीं परिसर में फैली गंदगी को एकतुरित कर परिवार परिसर से बहार निकाला गया अध्यापिकों का कहना है कि जल्ध ही विद्धाल्य खुलते हैं तो परिसर में बड़ी बड़ी घास हो रही थी, इनमें विषयल जीव जन्टू होने की संभावना है, विध्याले में बच्चों की प्रवेश होने पर उन्हें किसी तरीकी की समस्या ना हो इसको देखते वे विध्याले की साफ सफाई की गई है और अब खबर जालावाड के डख से जहां राजर निर्वाचन आयो की और से पंचायती राज चुनाव की घोशना के बार राजनेतिक पार्टिया हरकत में दिखने लगी है पंचायत समीती वे जिला परिशत सदस्य का चुनाव लड़ने के लिए दावेदार भी मैदान में ताल ठोक रहे हैं पंचायती राज चुनाव को लेकर जहालवाड जिले की डख पंचायत समीती के तीन भाजपा मंडल के कारेकरताओं की एक बैठक भाजपा चिला अद्दक्ष संजर जैन ताओ की अद्दक्षता में डख कस्पे में संपन हुई जिसमें जिला परिशद वे पंचायत समीती सदस्य का चुनाव लड़ने वाले उमीद्वारों ने अपने आवेदन चुनाव प्रभारी को सौपे इस दवरान जिला अद्दक्ष संजर जैन ने कॉंग्रेस सरकार को विफल बताते वे बिजली पानी सडक सुरक्षा साइथ कई मुद्दों पर घेरा साथ ही उन्होंने किसानों को बिजली वे यूरिया खाद नहीं मिलने साइथ कॉंग्रेस की चल रही अंतर कले पर भी वे जिले में सभी पंचाय समीतियों में भाजपा के प्रधान बिठाने का वादा किया बैटट में भाजपा मंडल अध्यक्ष गोविन सिंग, गौतम जैन, सुल्तान सिंग, साइथ जिले रमंडल के पदाधिकारी वे कारे करता मौजूद रहे अभी उद्बोदन ने आपने बता है जालावार जिले की आठो शीटो पर पर प्रदान और जिला परिशत का जो है आपका प्रचम लेराने वाला है क्या ऐसा संभाव है किसा आधर पर आप ऐसा बोल चुकते हैं निश्चीत रूप से बारती जन्ता पार्टी कारिकर्टा बेस पार्टी और कारिकर्टाओं के दम पर हम आठो पंचाय समीती और जिला परिशत जितेंगे पूर में भी हमने आठो परदान इस पर थे और जिला पर मुख हमारा था मैं यह कहना चाहता हूं कि 20 मा की सरकार में खाली वादों के इलावर क्या किया है किसानों का सारा करजा माप करने का इन्होंने वादा करा था बेरोजगार यूकों को इन्होंने 35 रुप बत्ता देने का वादा किया था इन्होंने आज तक उन किसानों के साथ दोका करने के क्या क्या लेधियों के तो दोगा करने के साथ क्या क्या है الجालावार जिले में जिसकार गार का 117 वेवाल तीन-तीन यहां पर लोग मर चूके और अपान परदान भी जीतेंगे और अब खबर जैपुर से जहां नगर निगम जैपुर वाड नंबर सेती से निर्दल ये प्रथियाशी राकेश अंगरवाल ने वाड का दूरा किया और वाड की समस्या जानी राकेश अगरवाल ने बताया कि मैंने वार में बहुत काम किये है वार में पिछले काभी समय से जनता से जुड़ा हुआ हूँ और उनके हितों के लिए काम करता आया हूँ और जनता के सहयों को देखते वे मैंने चुनाव लड़ने की दाविदारी की है वार की जंता मेरे साथ में कंदर सा कंदर मिला कर चलने को तयार है पूरे वार का दौरा कर मैंने हर समस्या को देखा है और जंता को आश्वाशन दिया है कि आपकी हर समस्या का समाधान होगा आप सभी के लिए मैं हर समय तयार हूँ फिलाल हमारा राजस्तान गुलिटन में बस इतना ही आप देखते रहें डीपी के न्यूस नमशकार